तो नमस्कार किसान भाइयों, मैं कुलदीप सिंह आपका GOLDEN KISHAN चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। किसान भाइयों, आज की वीडियो बहुत खास होने वाली है। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं मौसमी की खेती कैसे हो, की जाती है, कौन सी वैरायटी लगानी चाहिए हमारे किसान भाइयों को, इसमें क्या मुनाफा है, कितने दिन में पेड़ तैयार हो जाता है और जो एक पेड़ की कॉस्ट आती है तो कितने कितने रुपए की लागत लगती है, तो सौ पेड़ लगाने में कितने रुपए की लागत लगती है, पाँच सौ पेड़ लगाने में कितने रुपए की लागत लगती है, टोटल आपको जानकारी मिलने वाली है। और इससे क्या-क्या लाभ होता है, कितने कितने रुपए का इसका प्रॉफिट है, एक पेड़ से कितने रुपए की कमाई की होती है, टोटल जानकारी मिलने वाली है किसान भाई आपको। हमारी वीडियो के साथ बने रहे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि जो हमारी नई नई वीडियो है आप तक सीधे पहुंचे। तो नमस्कार सर जी, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। जो किसान भाई हमारे आपको कैमरे की नज़र से देख रहे हैं सर, इन्हें एक छोटा सा अपना परिचय दीजिए सर।
नमस्कार। मैं गांव कुतुबपुर, नाम नरोत्तम, डाकखाना बरला, जिला मुजफ्फरनगर। इन भाइयों का पहले तो मैं इन बच्चों का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। ये हमारे पास आए, जानकारी लेने के लिए आए और हमारी जानकारी मेरे किसान भाइयों में शेयर कर रहे हैं।
धन्यवाद सर जी। जी।
इससे हम बहुत खुश हैं।
जी।
इन्होंने बहुत प्रयास किया।
जी।
हमने अपने बच्चों को पढ़ाया। बच्चे पढ़ने के बाद सरकारी नौकरी तो लगी नहीं, अपने एक्सपीरियंस से वे घूमे।
जी जी। जी।
उन्होंने आकर हमें बताया कि खेती से बढ़िया आप यहाँ पर मौसमी का बाग लगाओ।
जी।
हमने चवन्नी नस्ल की मौसमी यहाँ लगाई। वे बच्चे भी यहीं काम कर रहे हैं इसी में ही।
जी।
और इसमें हमारा लगाने का खर्चा करीबन तीन बीघे के हिसाब में एक बारह तेरह हज़ार रुपये का आया।
जी।
उन बारह तेरह हज़ार में हम पेड़ भी लाए और लगवाए भी।
जी।
और ये पेड़ हमारे अब दो साल के हो गए।
जी।
इनमें से कुछ पेड़ ने फल देना शुरू किया है, कुछ अभी नहीं दे रहे हैं, शायद अगले साल देंगे।
जी।
और ये हमें नींबू से ज़्यादा मंदे पड़े हैं और उनसे ज़्यादा हमें आमदनी देंगे।
जी।
मेरा सभी किसान भाइयों से निवेदन है कि इस नस्ल को, चवन्नी नस्ल को लगाकर आप अधिक से अधिक मुनाफा कर सकते हैं। हमारे गेहूं, ईख और जो अगर अगल बगल की फसल है उनसे ज़्यादा आमदनी हम इनसे ले सकते हैं। और इनमें लगाने के बाद टाइम पे आप पानी दो, टाइम पे आप खाद करो। इनमें सुंडी ज़्यादा रोग लगता है, उसका स्प्रे दवा का आप दुकान से, यूट्यूब से, किसी से भी मालूम करो और इन पे टाइम टाइम पे स्प्रे करो जाओ।
जी।
तो ये बहुत अच्छा चलता है, बहुत अच्छा, कम खर्चे में आमदनी बहुत ज़्यादा है। तो आप मेरा सभी किसान भाइयों से निवेदन है कि आप नई नई चीज़ पैदा करो। इसमें हमें और मौसमियों से ज़्यादा रस मिलता है और उससे हमें आमदनी भी ज़्यादा होगी और हमारा मार्केट में नाम भी होगा। सभी किसान भाइयों से निवेदन है कि इस तरह की फसल अलग-अलग और किसी और किसान भाई पे कोई और नस्ल हो, वो भी अपना एक्सपीरियंस इन्हें दो।
जैसा हमने मौसमी का बाग लगाया है, इससे हमें बहुत आमदनी होने की उम्मीद है। ऐसे ही जिस किसान भाई को कोई और कार्य कर रहे हो, वो भी इन्हें जानकारी दे, वो भी सबको मिलेगी और किसान भाई जागरूक होगा। किसान भाई जागरूक होगा तो देश में हमारे अलग ही आमदनी शुरू होगी, अलग ही तरक्की आएगी। इससे हमारा देश भी आगे बढ़ेगा, गांव के कार्य भी आगे बढ़ेंगे, हमारे बच्चों को साधन भी मिलेंगे, वे नौकरी की तरफ चलने के बजाय इन कामों की तरफ चलेंगे, इससे रोज़गार भी बढ़ेगा।
जी।
जो इसे मोल लेगा, खरीदेगा, वो भी इससे कुछ कमाएगा, हमें भी आमदनी होगी, उन्हें भी होगी। और हमारे जो शहरों में रहने वाले हमारे भाई हैं, उन्हें अधिक जूस मिलेगा, अधिक फल मिलेगा और ताज़ा फल मिलेगा। इससे उनकी सेहत भी अच्छी रहेगी और आमदनी भी अच्छी होगी हमें, और वे भी खूब खरीदें इन्हें। अच्छी नस्ल है, चवन्नी नस्ल की मौसमी है, बहुत जूस देती है।
जी। तो देखिए किसान भाइयों, सर ने हमें बहुत अच्छी जानकारी दी है, प्रॉपर जानकारी दी है और कौन सी नस्ल लगानी चाहिए, इससे क्या लाभ है किसान भाइयों को। तो खेती खेती गन्ना तो सब करते हैं, इन्होंने कुछ अलग हटके किया है। जो इनके बच्चे हैं वे भी इनमें इनका पूरा सहयोग कर रहे हैं और उनके साथ साथ ये खुद भी इसमें इनके साथ हाथ बटाते हैं और इसके साथ साथ इन्होंने खुद भी बताया कि कौन सी नस्ल लगानी चाहिए किसान भाइयों को, कितने रुपए का लागत आती है। अब तो सर से एक बात और पूछना चाहता हूँ मैं सर, जैसे सर आपने पेड़ लगाया था तो इसकी पेड़ से पेड़ की दूरी सर आपने क्या लगाई थी?
ये हमने वर्गाकार दूरी में लगाए हैं बारह बाई बारह पे।
जी। बारह बाई बारह पे लगाए सर आप।
बारह बाई बारह पे एक पेड़ के बीच में बारह फुट की जगह है, बारह ही चौड़ाई और बारह ही लंबाई, और वर्गाकार उसमें हमने ये लगा रखे हैं लाइन में।
बारह ही लंबाई। तो सर एक बात और मैं पूछना चाहूँगा हमारे किसान भाइयों से, जैसे सर आप तो सर जब ये एक पेड़ लेकर आए थे, एक पेड़ की कीमत क्या थी सर?
भाई एक पेड़ हमारा पिचासी रुपये में आया था और पाँच रुपये में हमने यहाँ उसकी लगवाई दी थी।
पचासी रुपये में लेकर आए थे।
नब्बे रुपये के करीब हमारा एक पेड़ तैयार हो गया था।
तैयार हो गया था। तो सर लगभग कितने साल बाद ये फल देने लगता है सर ये?
भाई कुछ पेड़ तो इनमें एक साल बाद ही फल देने लगे, कुछ ने दूसरे साल दिया और कुछ हमें उम्मीद है अब की बार सब के सब पेड़ फसल दे देंगे।
जी। जी। सबके सब पेड़ फसल दे देंगे।
और एक सबसे बड़ी बात यह है, अगर हम नींबू लगा रहे हैं तो वो तो साल भर में कई बार तीसरे दिन रोज़ टूटते हैं, और ये मौसमी की नस्ल एक बार तैयार होती है और एक बार ही सब पैसा आता है।
जी। जी। एक बारी यानी कि एक, एक बार ही आपको इकट्ठा पैसा आएगा और एक बार ही इसका फल जी।
एक बार एक बार ही मिलेगा और एक बार ही मार्केट में जाएगा।
जी। तो सर जैसे फल की बात कर रहे हो सर आप, तो ये किस टाइम आपको फल देना लगता है सर ये? कौन से मौसम में फल देता है सर ये?
ये हमारा मार्च अप्रैल में इसका फूल आना शुरू हो जाता है और मई में फलने फूलने शुरू हो जाते हैं और जून जुलाई में जाकर ये तैयार हो जाते हैं।
तैयार हो जाता है।
तो इनकी जैसे रो, रोगों की बात की जाए, कीटनाशक की बात की जाए, तो इनमें कौन सा रोग आता है सर?
सबसे ज़्यादा इनमें सुंडी का और जाला रोग आता है।
जाला रोग आता है।
जब भी हमें कोई पेड़ का पत्ता आपस में चिपकता दिखे तो तभी हम, जैसे ये हमारे पेड़ के पत्ते चिपक रहे हैं, तभी हम देख लें कि इसमें जाला रोग आने वाला है, तो उसकी दवा हम दुकान से लाए और करें।
जी जी जी।
जब हमें इन पे सुंडी दिखे या कीड़ा दिखे तो कीड़े की दवा लाएँ और उसका स्प्रे लगाएँ, तो उससे ये पेड़ अच्छे चलते हैं और ठीक चलते हैं।
जी। जी।
आमदनी भी इससे अच्छी होगी। मेरा सभी किसान भाइयों से निवेदन है, आप नई नई तकनीक से नए नए पेड़ लगाए, नई नई चीज़ उत्पन्न करें, उससे हमारे गाँव में, शहर में, देश में सब में तरक्की आएगी और ये हमारा साधन बनेगा। हमारे बच्चे जो बेरोज़गार हो रहे हैं, ये उनके लिए भी एक काम का ज़रिया है। अपने काम में लगाओ, अपनी खेती में कुछ खेती खाने के लिए गेहूँ करो, गन्ना करो और कुछ में अपने पेड़ लगाओ। कोई नींबू का पेड़ लगाओ, कोई मौसमी का लगाओ। मार्केट में इन भाइयों से जानकारी लेके जिससे भी आमदनी ज़्यादा हो उसी चीज़ को तैयार करो और अपनी इनकम बढ़ाओ।
तो देखिए किसान भाइयों, सर ने हमें कितनी कितनी प्रॉपर नॉलेज दी है, कितनी अच्छी बात बताई है, कौन सी वैरायटी लगानी चाहिए, कितनी लागत आती है और कितने रुपए का एक पेड़ का कितने रुपए के कितने रुपए का खर्चा आया था लगाने में, कितने रुपए का पेड़ आया था, तो प्रॉपर जानकारी सर ने हमें दी है। तो सर
बात एक और है कि ये पेड़ लगाने के बाद हमें कम से कम अठारह बीस साल तक फसल देगा।
फसल देगा सर ये।
उसी बीच में हमने जो जगह छोड़ रखी है, जब हमें दिखे कि हमारा पेड़ कुछ पुराना हो गया, नए पेड़ चालू कर लो, तो फिर हमारी आमदनी चलती रहेगी।
नए पेड़ चालू कर दो, फिर आमदनी चलती रहेगी।
और मैं तो इन बच्चों से बहुत खुश हूँ कि हमसे इस प्रकार की बात कर रहे हैं और हमारे भाइयों को जानकारी देंगे। इस इसके लिए हमारा मन बहुत प्रसन्न है और मैं इनका धन्यवाद करता हूँ कि ये हमारे बीच में आकर और ऐसी ऐसी जानकारी लेकर और हम सब भाइयों में बांटते हैं।
धन्यवाद सर।
इनका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद सर।